रामना भाईयों 10101 LRC फाइनल मेट लिस्ट का सभी अव्यार्थियों को बेसबरी से इंतजार है जैसा कि आप सभी को पता है कि 27 फरवरी को बहुत संख्या में LRC अव्यार्थी गय थे BCC बोर्ड तो उहां से औस अंतोष जनक जवाब मिला और कितने ही उन्होंने डेट बता स्वर्ण है के 10 मार्ज 15 मार्ज लेकिन हम लोग जैसा की देख पा रहे हैं कि बिहार में कब क्या हो जाता है ठीक है और आगे लोगसवा का चुनाव है इतना बड़ा चुनाव है उस चीछ को धियार में रखते हुए भी ठीक है? हम लोग जो है कच आगे के रनीती तैक किये हैं और कल के डेट में यानि कि कल 6 मार्च के डेट में कुछ लोग बोर्ड में गय थे ठीक है उसमें क्या हुआ उसके बारे में भी इस वीडियो में बताने वाले हैं इस वीडियो को जरूर पूरा आन तक देखिएगा और अभी अभी अपने सभी ग्रूपो चलिए देखते हैं कि अभी जो है latest क्या update है आप लोगों के लिए और एक बाद इस वीडियो में हम आप लोगों से कुछ promise लेना चाहते हैं तो आप लोग promise देने के लिए तयार हैं अगर तयार है तो comment में जरूर हा लिखिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो च B.C.E.C. Board के वरिष अधिकारी अनिल कुमार सिनहा सर द्वारा बोला गया अमीन कानून को कलर की परकेरिया पूर्ण रोप से हो चुकी है अब क्या है लोचा कहां फसरा है आप लोग देखें एसो के सेस कुछ काम बाकी है उन्होंने fix कोई तारिक रिजल्ट पब्लिस होने कि दे रहे हैं कुछ भी बोल रहे हैं कोई एक बात पर निश्चित नहीं रहे हैं नजर आ रही है वह हमारे प्रस्णों से बचना चाहते हैं ठीक है टाल मटोल को गोल गोल गुमा कर छातुरों को गुम्रा कर रहे हैं इसलिए जो है कि आग की रनीती सभी LRC के अभियर्थि चलना है जिया दोस्तों यही प्रॉमिस आप सभी से लेना है यही प्रॉमिस आप सभी से लेना है आप लोग को इसके लिए प्रॉमिस करना है और कमेंट में जो लोग भी 11 को LRC के रिजल्ट यानि final merit list publish करवाने के लिए बेसे इसी बोर्ड में पहुच रहे हैं तो आप लो कमेंट में हा लिखिए कहां से पहुच रहे हैं जरूर लिखिएगा और अपने सभी करीमी दोस्तों को जरूर भेजिएगा और इस मुद्य को गंबिरता से लिजीएगा इसलिए है कि बिहार में आगे लोकसभा मैंलब पूरे देस में ही है तो हर राज में अलग-अलग rate मे होगा लेकिन कभ होगा यह भी तैय नहीं है लेकिन कभी भी शुरू हो सकता है तो लोकसभा का चुनावी है और बिहार में कभ क्या हो जाए किसी भी बहाली को लेकर तो उसका कहा नहीं जा सकता है तो इसीच की गंबिरता को लेते हुए हम आप सभी से अनरोध करना चाहते हैं आप सभी को कहना चाहते हैं कि 11 मार्च को जी हां दोस्तों 11 मार्च को आपको पटना आना है ठीक है 11 मार्च को आपको पटना आना है और अपना फाइनल मेरिटलिस निकलवाने के लिए आपका हवाई अड़ा के नजदीक जहां आप लोगोंने काउंसिलिंग करवाया है वहीं आप लोगों को 11 मार्च को पहुचना है और यहां पे बहुत संख्या में भारी संख्या में सभी अव्यारती पहुच रहे हैं और बता दू कि कुछ लोग यह भी सोचेंगे कि कुछ ल बहुमत नहीं दिखाएगा तो प्रेसर नहीं बनने वाला है आप कोई कि नेता किसी के आप जो है कि घर के मिंबर नहीं है ठीक है चाहिए पीछे वह दू नहीं हैं अभी तक ठीक है अभिहारती है और आप लोगों और संख्या से ही जहें अपना काम करवाना परेगा इसलि कि लोग 11 March को आप लोगों को पहुचना है BCECE Board जी हां दोस्तों टाइमिंग बता दे आपको 11 11 जो है कि मार्च को सुभा 10 बज़े तक आपको पहुच जाना है अब कहीं से भी आ रहे हैं कोशिस कीजिए कि सुभा 10 बज़े तक पहुच जाया है मैसेज दिल की गहराई में कोई सा जाग कर देखे एक इलारसी छात्र हम छात्रों की गलती बस इतनी रही है कि किर्केट के मै जूटे असवासन इन्होंने जूटे जूट की इमारत खरी कर रखी थी धूल चहरे पर लगा था धूल चहरे पर लगा था और हम सब आइना पोच रहे थे 11 मार्च को पटना चलो बिहार में गुचेगा बात कि किसी भी कोने से आप आ रहे हैं आईए और सुभा 11 बज़े तक जो है कि पहुच जाना है और घर से इसा भीशन संकल्प लेकर निकलना है कि जो है अपनी तागदीर अपने हाथों में लेकर लोटेंगे मतलब रिजल्ट निकलवा कर ही लोटना है और हम हम लोग भी चीज़ समझ सकते हैं कि अगर भारी मातरा में हम लोग आए सब में लिखी है कि जी सर मैं भी आ रहा हूं 11 मार्च को बी से सी बोर्ड आयस एस इसो सेशन भवन सुबद 10 वजे तक ठीक है और बहुत अच्छा लगेगा आप लोग आएंगे जमीन पर उतरेंगे तो रिजल्ट हो सकता है उसी दिन पप्लिस हो जाएगा चली इस वीडियो क को देखी और सेर कीजिए ज्याद ज्यादा लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए नए लोग है तो सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद